बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam.u.Alaikum viewers, welcome to my YouTube channel unique cutting and stitching. आज मैं आपको पाइंचे की साइड की गुम सिलाई करना सिखाऊंगी, तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने रखा हुआ है। ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने साइड की सिलाई जोड़ ली है। जितनी मुझे फोल्डिंग पट्टी लेनी है मैंने इसमें ही ली हुई है तीन इंच, वैसे अलग से भी लगाते हैं। मेरी लंबाई में कपड़ा था, मैंने तीन इंच इसमें ले ली। यहाँ मैंने कुटका लगाया और इसको प्रेस के ज़रिए क्रीज कर ली ताकि मुझे आगे आसानी हो। यहाँ भी मैंने तकरीबन आधे इंच का मोड़ा। अच्छी तरह इस तरह से मैं प्रेस करूँगी, इधर मैं सिलाई करूँगी। ये देखिए मैंने सिंगल कपड़े को मोड़ा है, इसको डबल नहीं करा। ये इस तरह मैंने पूरे नीचे तक अपनी फोल्डिंग पट्टी पे सिलाई कर ली। ये देखिए मैंने इसको मोड़ लिया है। इस तरह कपड़ा नहीं आना चाहिए, पूरा आना चाहिए, इसके बराबर, कम नहीं पड़ना चाहिए। यहाँ से भी पूरा इसी के बराबर आए। अब मैंने इस फोल्डिंग पट्टी को खोल दिया, सिर्फ सिंगल सिलाई करा है मैंने, इसको दोबारा फोल्ड नहीं करा, मैंने खोल दिया इसको। अब जितना भी मुझे अपना बॉटम रखना है मैंने निशान लगाया, छः इंच सात इंच जो भी आपका बॉटम है उसको आप इस तरह फोल्डन पट्टी खोल के आप सिलाई चला लेंगे। इस तरह बिल्कुल आराम से बड़ी फिनिशिंग से ही सिलाई चला लेंगे आप। ऊपर तक आसन तक हमारी सिलाई चढ़ जाएगी। देखें पट्टी को मैंने खोला हुआ है सिंगल। अब मैं इसको फोल्ड करूंगी सिर्फ एक तरफ से, मैंने इसको डबल करके अब दोबारा सिलाई में इस पे चलाऊंगी। देखिए आप बड़े गौर से देखिए, इसको पक्का करा मैंने इस तरह। एक तरफ मैंने इसको पूरा मोड़ दिया। देखिए आप, एक तरफ से मैंने मोड़ा है, उस तरफ से नहीं, दोनों हिस्सों का इस तरह करा है। अब मैं इसको सीधा करके आपको दिखाती हूँ कि ये गुम किस तरह हो जाएगी सिलाई।
ये देखिए व्यूअर्स, ये साइड की सिलाई गुम, बिल्कुल गुम हो गई। इस तरह हमारे पांचे का लुक बहुत अच्छा आता है। मैंने इसको प्रेस कर लिया ताकि ये अच्छी तरह से क्रीज बन जाए और मेरी तुरपाई में आसानी हो। देखिए बिल्कुल भी झोल नहीं आया। मैंने इसको कच्चा करूंगी मैं, मतलब आलपीने लगा लें या आप सुई से कर लें, जैसे भी आपको आसानी रहे। मैंने इसमें आलपीने लगाई हैं हर तरफ से, हल्के हल्के हाथ से, क्योंकि मुझे इसमें तुरपाई करनी है। सिलाई करने में थोड़ा झोल आ जाता है। ये पैंट स्टाइल की तरह होता है, जैसे पैंट के नीचे की कभी आप देखिएगा इसी तरह gum Silai हुई हुई होती है, उसमें भी तुरपाई होती है। बिल्कुल पैंट का स्टाइल आएगा ये नीचे से। ये देखिए सब तरफ मैंने लगाई। अब मैंने इसको तुरपाई करना शुरू की, पक्का करा मैंने इसको और पूरे पैंचे में हल्के हल्के हाथ से मैं इसको तुरपाई करूंगी। ये देखिए आप गौर से देखिए मैं किस तरह कर रही हूँ। पूरे पे करूंगी मैं, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से, नफासत से, बहुत तुरपाई बहुत नफासत से होनी चाहिए, पीछे बिल्कुल झोल ना आए। आप कच्चा कर लें, मैंने आलपीने लगाई हुई हैं, जैसे भी आपको आसानी रहे। ये देखिए आप किस तरह मैं तुरपाई कर रही हूँ, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से। ये मैं अपने एंड पे आ गई। एंड पे आने के बाद मैंने इसको पक्का करा। पक्का ज़रूर करते हैं हम, ताकि ये है कि हमारी तुरपाई खुले नहीं और मजबूती आ जाती है। ये देखिए इस तरह मैंने कर लिया। आलपीने हटा दूंगी मैं अब, सारी आलपीने मैंने हटा दी। ये देखिए आप इस तरह इसका लुक आएगा, बहुत खूबसूरत आता है। ये ट्राउज़र में मैंने बनाया है इस तरह। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत और नफासत से ये बनता है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। हम नई वीडियो के साथ बहुत जल्द आएंगे। शुक्रिया। अल्लाह।